तो आज के वीडियो को अगर आप लोग एंड तक देख लोगे तो आप लोग यह जान सकते हो कि आपके गल्फेड नहीं या फिर आपके क्रस या फिर आपके स्पेशल वन ने आपके फोन नमबर को वट्सप में सेव रखाया या नहीं यानि कि उन्होंने अपने कांटेक भी आपके नमबर को सेव करके रखाया या नहीं या फिर आप लोग वट्सप को तो लॉग किये ही होंगे बट आज के इस वीडियो को अगर आप लोग प्र तरीके से देख लोगे तो आप लोग वट्सप को ही नहीं किसी भी पर्टिकुल जो कि आप लोगों को definitely पता होना चाहिए अगर आप लोग एक WhatsApp के user है और यह सारे trick जाने लेने के बाद आप लोग के WhatsApp के normal user से एक WhatsApp के pro user बन जाओगे इस वीडियो का एन तक जरूद दिखना बढ़ते हैं सबसे पहले WhatsApp के trick के तरफ गाइस WhatsApp के सबसे पहले trick के तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बता दू आज की वीडियो में जो भी सारे tips और tricks आप लोग के साथ share करने वाला हूँ वो एक अलगी अंदाज में share करूँगा जो की आप लोग को कौन सा अंदाज में share करने वाला हूँ वो आपको वीडियो में आगे चलके पता चली जाएगा आप लोग जब किसी को voice वगरा send करते हो आप लोग उस voice message को भिजने से पहले check नहीं कर सकते है बड़ गैस आपको एक option मिलता है जो की आप लोग voice message को simply बोल दो यानि कि अपना voice को record कर लो chat में उसके बाद उनके chat से आपको simply back आजाना है कि बड़ फिर से आपको उनके chat में enter करना है फिर आप लोग देख सकते हैं कि वहाँ पर आप लोग ले करके उस voice message को आप लोग चेक कर सकते हो जो की बहुत ही ज़्यादा amazing या फिर awesome या फिर useful feature आप कह सकते हो हो जाता है गैस हमारे whatsapp का second जो trick है वो तब बहुत ज़्यादा useful हो जाता है जब आपके भी whatsapp में आपको बहुत लोग एक साथ message वगेरा कर देते हैं और guys आप लोग का time near था उनको reply देने का बड़ guys आप लोग उनके whatsapp chat को read करके रख सकते हो unread mark करके रख सकते हो लाकि आप बाद में जब whatsapp open करो तो आपको पता चल जा है कि इनका message आप लोग ने एक पैड़ा नहीं है यानि कि read नहीं किया है तो उनके message को आप लोग पढ़ सकते हो यानि कि आप लोग read लगा के mark लगा के रख सकते हो so guys simply आपको किसी के भी chat में यानि कि उनके name और chat में long press करके रखना है दो सिकेंड के लिए उसके बाद आपको three dot के click करना three dot पे click करने के बाद आपको mark as unread पे tap कर देना है उसके बाद आप लोग देख पाऊगे कि उनके chat के ठीक बगल में आपको एक blue या फिर green कर रहे का gold सा round सा logo दिखेगा जिससे कि आप लोग mark करके रख दोगे तो आपको बाद में पता ये चल जाएगा कि आप लोग ने उनके message को read ने किया है फिर आप लोग उसको long press करके exact same तरीके से आप लोग उसको unread भी mark करके रख सकते हो so fans ये trick आपको पसंद आ रहे है तो video को like करो चैनल पर पहली बार आया है तो इस चैनल को आप लोग subscribe कर सकते हो bell icon को all पर set कर सकते हो ऐसे interesting content in future पाने के लिए so हमारे list का third जो trick है chat lock जो की आपको थमनेल में भी देखाने को मिला होगा chat के बगर में एक lock guys आप लोग whatsapp तो lock करके रख सकते हो किसी application के थुरू या फिर whatsapp में भी एक fingerprint का option आ गया है but guys क्या आपको पता है आप लोग किसी के particular chat के भी lock करके रख सकते हो उसके लिए guys आपको third party application का सहारान तो लेना पड़े गाई क्योंकि guys ये सारे feature आपको whatsapp में default नहीं मिलता है but guys don't worry जो application में आपको provide करूंगा application lightweight application है और साथी safe and secure भी है तो आप लोग easily उसको install करके अपने phone में apply करके रख सकते हो मैं personally बहुत मन्द से ये application को use कर रहा हूं आप भी easily कर सकते हो guys application को open करने के बाद कुछ permissions वगेरा दे देना है फिर आपको किसी के भी chat को यहाँ पर add कर देना है जिनके chat को आप लोग log करके रखना चाहते हो अपने whatsapp में guys आप लोग password के थूरू भी उनके chat को open कर सकते हो या फिर fingerprint के थूरू भी आप लोग उनके chat को open कर सकते हो सारे setting आपको उस छोटे सा application में provided है अब guys यह application आपको install कैसे करना है उसको लेकर आपको बिल्कुल भी tension नहीं लेना है वीडियो को देखते रहो आगे चलके मैं आपको यह application प्रोवाइट करवा दूँगा guys जैसे कि वीडियो के starting में मैंने आप लोग के साथ share किया था कि आप लोग अपने girlfriend या फिर special one या फिर crush के बारे में जान सकते हो कि उन्होंने आपके number को अपने phone में save रखा या unsave so guys इसके लिए आप लोग को simply whatsapp के 3 rot पे जाने के बाद new broadcast create करना है यहाँ पर आपको कुछ लोगों को add कर लेना है उसके साथ ही उनको भी add करना है जिनके बारे में यह जानना चाहते हो कि उन्होंने आपके number को save किया है नहीं उनको भी add कर लेना है इनने के बाद उस broadcast में आपको कुछ अच्छा एक photo share कर देना है जिनके बारे में जानना चाहते हो कि उन्होंने आपके phone का number को save रखाया नहीं उनके पास यह deliver हुआ है कि नहीं उनका नाम deliver में so हो रहा है कि अगर so हो जाता है तो आप यह समझ जाओ आप खूस हो जाओ कि guys आपके number को उन्होंने इपने phone में save रखाया है वो आपको क्रस हो सकती है या फिर कोई बंदा या फिर बंदी हो सकती है आप लोग खुस हो जाए आपको ये लगता है कि वो आनलाइन भी है बड़ गाइस उनके पास ये डेलिवर मैसेज नहीं हो रहा कुछ समय बाद तो गाइस उदास होना की बात है क्योंकि उन्होंने आपके नंबर को सेव नहीं रगा है तो गाइस ये वाला ट्रिक आपको कैसा लगा आई होब कि ये वाला ट्रिक आपको अच्छा लगा है तो गाइस इस वीडियो का अपने फ्रेंड के साथ वाट्सअप में सेयर कर दो ग्रूप में सेयर कर दो WhatsApp में सभी के साथ सेयर कर दो ताकि ये वाला WhatsApp का feature या फिर ये वीडियो सभी के पाँ चला जाए और आपके friends वगेरा सभी ये WhatsApp के trick को apply कर पाए और use कर पाए So guys आपको पता होगा अगर आपको WhatsApp में कोई message आता है photo के साथ photo में कुछ लिख कर कोई भेशता है तो guys आप लोग वो जो photo में कुछ लिखा हुआ text message उस text message को आप लोग copy नहीं कर सकते but guys आप copy कर सकते हो जी यहां दोस्तों आप लोग copy कर सकते हो उसके लिए आप लोग उस photo को download करके उस photo को open करना है open करने के बाद नीचे में वो text आपको so हो जाएगा उस text पे आप लोग जैसे long press करके रखेंगी 2 second के लिए उसके बाद वो text copy हो जाएगा आपको skin make bubble दिख जाएगा जिस text को आप लोग easily is trick के तुरू copy कर सकते हो so अब बात करते हैं कि WhatsApp के particular chat को log करने के लिए जो application मैंने आपको पहले बता है था उस application को आपको कैसे install करना है guys आपको मेरे description में जाना है वहाँ पर लिखा रहेगा lock lock के बगल में जो लिंक रहेगा उस पर जैसे आप लोग click करेंगे तो आप लोग directly play store में इस application में चले जाएंगे वहाँ से जाकर इस application को आप लोग easily अपने phone में install करके apply कर सकते हो और किसी के भी chat को आप लोग lock करके रख सकते हो जिससे कि आपको बहुत ही अच्छा security मिल जाता है तो फाइनली 5 से भी ज़्यादा whatsapp के tips and tricks complete हो गए इस वीडियो में बट गाइस मैंने आपको 10 tips and tricks बताया था यही न बट गाइस मैंने आपको वीडियो के starting में यह भी बोला था कि गाइस मैं अलग अंदाज में आज के वीडियो को बनाने वाला हूँ तो गाइस जो 5 tips and tricks complete हो गए है और जो 5 tips and tricks है उस वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा कुछ दिन पहले ही मैंने whatsapp के top 5 awesome tips and tricks जो कि वो भी useful है उन सारे tips and tricks और यह वीडियो के tips and tricks देखने के बाद टोटल आपका 10 plus tips and tricks complete हो जाएगा जो कि बहुत ही जज़ा useful है उस वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा या फिर आपको i button में दिख रहा हूँ आपर click करके आप लोग उस वीडियो में enter कर सकते हो जो कि छोटा सा वीडियो है So I hope कि आज के वीडियो आप लोगो को पसंद आया है कौन साथ tips या फिर कौन साथ trick आपको personally पसंद आया है उस trick को comment करके आप लोग बताना वीडियो को share कर देना अपने whatsapp में सभी group में सभी friends के साथ क्योंकि उनको भी whatsapp के कुछ features के बारे में idea हो जाए उन लोगों को भी पता चल जाए गैस अगर आपको वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए तो इस चैनल को आप लोग subscribe कर सकते हो पास मेरा इबाल आकॉन को all पर set कर सकते हो ऐसे interesting content पाने के लिए गाइस इंस्टाग्राम में आप follow कर लो मुझे इंस्टाग्राम में बहुत ज़्यादा एक्टीव रहता हूँ कोई भी कर रही है तो आप मुझे इंस्टाग्राम में DM कर सकते हो लिंक आपको description में मिल जाएगा और गैस आपको पांच WhatsApp के जो tips and tricks और मैं बताया है वो आपक किसी वीडियो में तब तक के लिए goodbye and stay tuned